असलाम आलेकुम वियूर्स वेल्कम टो माई चैनल सिविंग विद टेलर आज जो टापिक में आपके साथ शेयर करने लगी हूं वह है यह कमीज मैंने तक से लाइक की थे आपके साथ में शेयर कर चुकी है इसकी वीजियो अफलोड की हुई है यह पट्टी बनाने का तरीका इसकी पमेश कैसे करनी है हमने इस तरह रखना इसको खेंचना नहीं है इस तरह रखना है बस ऐसे इस तरह रखना है यह जो आपन पॉंट फाइव ठीक है यानि के यह 15 इंच है पंदरा इंच का हम में बैंच आइए यह बेन लेकर मैंने इसको इसली से चिपका लिया है अब इस पर हमने इसलाई लगा नहीं है इसलाई इसलाई इदर इतने रखने हैं आसे पाउं के फासले पर सलाई लगा नहीं है आसे लगा इसलाई इसलाई साथ बिकल्ट जाओ अधिया लगा लिए नहीं नहीं है देखें अधिके अध़ अब हमने इसके साथ साथ रखके स्वाई लगानी है यहां से हम शुरू करें दे पुरा पका कर लेंगे इस तरह रेबी बुक्रम कटा वेना इसी तरह हमने रेबी कपड़ा भी लेने हैं सिधा नहीं करना उसको तोड़ी गुलाई में बुक्रम की कटिंग भी होती है तो ऐसे हमने आडा कपड़ा लेना है इस तरह बुक्रम की कहा बुक्स है यह गे जब यह फाल्टुका प्रामी पसाथे कार देंदी थोड़े थोड़े इसमें चोटे चोटे टाक लगा देंगे हम इसे ही होता है कि कपड़ा फोल्ड सही तरह हो जाता है पिर सही अपनी जगह पे बैठ जाता है अब हम इसको सिधा कर लेंगे कि यह गया है अब यहां फे रखके यह पर हम पाओं को फाकले पिस ले लेंगे लेंगे हो जाता है आपको बाट सोब करेंगा दोगमा दोगए जोगमा है, आपको जोगए भी करेंगा। कि यह हो गया अब इसको यह फाल्टू कप्राय इसको कार देंगे फिर इसको गले के साथ टैज करेंगे इस तरह करके इसका सेंटर पॉइंट हम निकाल लेंगे यहां पर एक चोटा सा टक लगा लें ऐसे इसी तरह कमीज का भी यह आगे जमने बटन पर टी लगाई है इन दोनों को पकड़के ऐसे रखे इसको भी बैलेंस करके इसका भी हम संटर पॉइंट निकालेंगे और वहां पर टक लगा देंगे टीक हो गया और अब लोगा इन अनुट रखनी है कमीज की चेक्ट है यह उल्टी साइड देखें यह सीधी साइड है यह उल्टी साइड है और टी तरह हमने रखना यह जलकर लिए आपको अ प्रकॉणुर से मजोड़ना शुड़ करेंगे इनारे से बुलकर घुरकर निकर केंचना नहीं है ना बेंड वाले कप्ड़ को अपने खेंचना है ना कमीज को खेंचना है इसे रखके बस साथ लगा लगा के सलाई करते हैं कि यह देखें यह सेंटर कमीज की सेंटर पॉइंट और गले का बैन का सेंटर पॉइंट बिल्कुल एक जगा पर आ रहे हैं यह इस तरह नहीं चाहिए अगर आप नहीं आते हैं तो फिर आप सब्सक्राइब कर लें इसी तरह में पूरी स्लाई लगा लेंगे यह स्क्क्षल आता हैं झाल झाल यह सलाई हमारी पूरी होगी अब यह कमीज की सीदी साइड है ऐसे ऐसे अंदर करना इसको कॉर्णर सही बनाना है यह ऐसे ठीक है इसकी सलाई हम इदर से शुरू करेंगे ताकि फिर वो पकाव देंगे यह सिस्था करना हमारी यह देंगे यह इदर से वो आपसे लेकी आगे साथ साथ आपने इस कपड़े को अंदर करते जाना है अजिसे साथ साथ आपने कपड़े को भी सिदा करते जाना है अजिसना हमने फूरी कर लीए साथ अलगे जिस स्टार्ट में अजिसना हमें यह पक्की की थी आसा ही करना है इसको भी यह हो गया है यह मारा बेंड लग गया है कमेट्स करके जरूर बताईएगा आपको कैसा लगाई है अगर आपको मेरी चोटी सी कोशी अच्छी लगे तो प्लीज इस वीडियो को जएदे जएदे शेयर करें सब्सक्राइब करें और लाइक करें ठैक्स